नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का एक बार फिर से EVstan के YouTube channel पे। और आज के वीडियो में हम एक made in Nepal electric motorcycle के ऊपर चर्चा करने वाले हैं, जिसका नाम है यात्री प्रोजेक्ट वन। और yatri project one Nepal का पहला ऐसा electric motorcycle है जिसको डिजाइन, डेवलपमेंट एंड मैन्युफैक्चर पूरा का पूरा Nepal में किया गया है दोस्तों। और आज के वीडियो में हम Yatri project one electric motorcycle का price, range, top speed, features, warranty सभी चीज़ों के ऊपर डिटेल्ड चर्चा करने वाले हैं। तो अगर आपको आज का वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों। और अगर आप EVstan के YouTube channel पे नए हैं तो चैनल को Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि ऐसे ही इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको सिर्फ EVstan के YouTube channel पे देखने को मिल जाएंगे। तो सबसे पहले यात्री प्रोजेक्ट वन के लुक्स के ऊपर बात कर लेते हैं। यात्री प्रोजेक्ट वन एक बहुत ही स्लिम electric motorcycle है, जो नॉर्मल electric bike आता है उससे काफ़ी पतला इलेक्ट्रिक मोटर बाइक है। ये कहीं ना कहीं ये एक डर्ट इलेक्ट्रिक मोटर बाइक का याद दिलाता है। और इसकी कलर ऑप्शंस की बात कर लेते हैं तो इसमें बहुत सारा कलर ऑप्शंस आता है। आप लोग अपने हिसाब से इसका सीट कलर, इसका बॉडी कलर और इसके फ्रंट शॉक एब्जॉर्बर का कलर भी कस्टमाइज कर पाओगे। Yatri project one electric motorcycle का स्पेसिफिकेशन और features के ऊपर बात कर लेते हैं तो यात्री प्रोजेक्ट वन में आपको एक 14 किलोवाट का मिड ड्राइव मोटर देखने को मिल जाता है। और yatri project one electric motorcycle में आपको एक 3 किलोवाट आवर का lithium manganese oxide battery pack देखने को मिल जाता है। इसी के साथ में yatri project one electric motorcycle में आपको 110 किलोमीटर का range देखने को मिल जाता है। और इसकी top speed की बात करें तो इसमें आपको 100 किलोमीटर पर आवर का top speed देखने को मिल जाता है। यात्री प्रोजेक्ट वन की चार्जिंग टाइम के ऊपर बात कर लेते हैं। अगर आप होम चार्जर के through Yatri project one electric motorcycle को चार्ज करते हो तो आप टू आवर्स में आपके electric motorcycle को ज़ीरो टू हंड्रेड परसेंट तक चार्ज कर पाओगे। और yatri project one electric motorcycle में फास्ट चार्जिंग भी अवेलेबल है। आप अगर फास्ट चार्जर के थ्रू आपके yatri project one electric motorcycle को चार्ज करते हो तो आप ज़ीरो टू एट्टी परसेंट तक चार्ज सिर्फ 40 मिनट्स में कर पाओगे। Yatri project one electric motorcycle में आपको रीजनरेटिव ब्रेकिंग सिस्टम का ऑप्शंस भी मिल जाएगा। और इस electric motorcycle की टायर साइज की बात करें तो आपको इसमें 17 इंच का ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाएगा। और यात्री electric motorcycle की ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो आपको इसमें 320 mm का ग्राउंड क्लियरेंस भी देखने को मिल जाएगा। Yatri project one electric motorcycle की कनेक्टिविटी features की बात कर लेते हैं तो आपको इसमें ऑन बोर्ड 4G नेटवर्क और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी देखने को मिल जाएगा। आप अपने Yatri project one electric motorcycle को यात्री ऐप के थ्रू कनेक्ट भी कर सकते हो और अगर आप आपके motorcycle को यात्री ऐप के थ्रू कनेक्ट करते हो तो आप anti theft with on board GPS, charging status, fast charging availability, on demand service appointment और रोड साइड असिस्टेंट जैसे features का इस्तेमाल कर पाओगे। इस Yatri project one electric motorcycle की warranty की बात करें तो इसमें आपको फाइव इयर्स का warranty देखने को मिल जाएगा और कंपनी क्लेम करती है इसमें जो लिथियम मैंगनीज ऑक्साइड बैटरी का इस्तेमाल किया गया है ये आपको 12 ईयर तक सेम range प्रोवाइड करेगा। अब जान लेते हैं Yatri project one electric motorcycle का प्राइस क्या है और हम लोग इंडिया से Yatri project one electric motorcycle को खरीद सकते हैं क्या। तो आपको बता दें ये जो Yatri project one electric motorcycle है इसको खरीदने से पहले आपको इसको बुकिंग करना पड़ता है और इसको बुक करने के लिए आपको दस हज़ार नेपाली रुपीस मतलब 6200 इंडियन रुपीस पे करना पड़ेगा। Yatri project one electric motorcycle को खरीदने के लिए आपको पाँच लाख पैंसठ हजार नेपाली रुपीस पे करना पड़ेगा, जिसको अगर इंडियन रुपीस में कन्वर्ट किया जाए तो साढ़े तीन लाख इंडियन रुपीस से भी ज़्यादा का प्राइस बन जाता है। आप सबको बता दें आप लोग इंडिया से Yatri project one electric motorcycle को नहीं खरीद सकते हैं और यात्री कंपनी का फ्यूचर में कोई प्लान भी नहीं है इंडिया में अपने प्रोजेक्ट वन या फिर project zero electric motor bike को लॉन्च करने का। लेकिन फिर भी अगर आप टेस्ट राइड लेना चाहते हैं तो आपको Nepal के काठमांडू में जाना पड़ेगा और फिर भी साढ़े तीन लाख रुपए से ज़्यादा का पैसा खर्च करके अगर कोई Yatri project one electric motor bike खरीदता है तो अल्ट्रा वायोलेट का F seventy seven electric motor bike कौन खरीदेगा दोस्तों। फिलहाल तो ये एक सिर्फ नॉलेज पर्पस के लिए वीडियो था, तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। आप लोग Comment पे अपना ओपिनियन हमें बता सकते हैं और electric vehicles को जानने के लिए Electric vehicles को समझने के लिए EVstan के youtube channel को Subscribe ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही electric vehicle से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको सिर्फ EVstan के youtube channel पे देखने को मिल जाएगा।